हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? और क्या आप जानते हैं कि दुनिया के बहुत से देशों में विक्स को बैन किया गया है उसके हानिकारक परिणामों की वजह से? जी हाँ दोस्तों, छोटे बच्चों में रेगुलर तौर पर विक्स का इस्तेमाल करना काफ़ी हानिकारक हो सकता है। खास करके अस्थमा वाले बच्चों में तो विक्स का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए। दोस्तों, आपने अगर ध्यान से पढ़ा होगा तो विक्स के बॉटल पे लिखा हुआ होता है not to be used for childrens below two years, मतलब दो साल से कम उम्र के बच्चों में इसका इस्तेमाल ना करें। तो अगर छोटे बच्चों में, स्पेशली एक साल से कम उम्र के बच्चों में अगर सर्दी और खांसी होती है तो उसके लिए क्या उपाय करें, ये मैं आपको आज के वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं हूँ अर्चना और Vaidik panchagavya यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, जब छोटे छोटे बच्चे को सर्दी और जुकाम हो जाता है तो सबसे पहली बात तो उन्हें उबालकर ठंडा किया हुआ पानी ही पिलाएं अगर आपको पिलाना है तो। दूसरी बात, एक कप पानी में एक चम्मच अजवाइन मिलाइए और उस पानी को उबालिए। उबालकर ठंडा करने के बाद ये पानी बच्चे को सुबह और शाम एक एक चम्मच पिलाइए। तीसरा नुस्खा, लाल पत्थर पे देसी गाय का देसी देसी गाय का घी एक चम्मच ले और उसमें जायफल यानी नटमेग को घिसें। घिसने के बाद जो घी बनता है उसे उंगली पे थोड़ा सा लेके बच्चे को सुबह और शाम चटाएं। बचा हुआ घी जो होता है उसमें जायफल को थोड़ा सा ज़्यादा घिसे और वो घी बच्चे को नाक पे लगाए और चेस्ट पे भी उससे अच्छे से मसाज करें, जिससे बच्चे को कफ जिससे बच्चे को कफ रिलीफ होगा और उसको सर्दी में काफ़ी राहत महसूस होगी। दूसरों दोस्तों, चौथा और सबसे आखिरी और सबसे असरदार नुस्खा मैं आपको बताती हूँ। एक पैन में, प्रीफरेबली लोहे के पैन में थोड़ा अजवाइन लें, उसे गर्म करें। गर्म अच्छे से गर्म होने के बाद उस अजवाइन को एक मलमल के सॉफ्ट कपड़े में निकालें और बांध लें और ये ये अजवाइन से बच्चे को चेस्ट पे और पीठ पे अच्छे से सेकें। दोस्तों, ये नुस्खा आप जितने ज़्यादा से ज़्यादा बार करेंगे उतना ही जल्दी बच्चे को चेस्ट कंजेशन से, सर्दी से रिलीफ मिलेगा। अगर आपके बच्चे को सर्दी और खांसी के साथ बुखार भी है तो एक कप पानी में एक मूंगफली के दाने जितना हींग मिलाइए और ये पानी बच्चे को थोड़े थोड़े समय से आधा आधा या फिर एक एक चम्मच उसके उम्र के हिसाब से पिलाते रहिए। दोस्तों, बरसात के और ठंड के मौसम में वायरल इन्फेक्शन में काफ़ी बढ़ोतरी होती है, तो अगर आपको वायरल इन्फेक्शन को दूर रखना है तो देसी गाय के कंडे पे देसी गाय का शुद्ध घी डाल के उसे जलाइए। उसमें भीमसेन कपूर अगर आपके पास अवेलेबल है तो लहसुन के छिलके और अजवाइन मिला अजवाइन भी डालिए, जिससे कि आपके घर में जो है शुद्ध वातावरण बनेगा, घर में ऑक्सीजन ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेगी और वायरल इन्फेक्शन जो विषा वायरल इन्फेक्शन के जो विषाणु हैं वो भी घर से दूर रहेंगे। तो आपको आज का मेरा ये वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपके कुछ डाउट्स होंगे तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर पूछिए। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.